इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आईडी एंड Classes क्या होती हैं। आईडी एंड Classes का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज किए जाने वाले कॉन्सेप्ट्स में से एक है। इनफैक्ट जब मैं HTML सीख रहा था अपने अर्ली डेज में तो बहुत कंफ्यूज होता था आईडी एंड Classes में। आईडी मतलब होता है यूनिक आइडेंटिफायर, यानी कि अगर आपने एक एलिमेंट को एक आईडी दे दी तो आप दूसरे एलिमेंट को वो आईडी आइडियली नहीं देंगे। लेकिन क्लास का मतलब होता है कि एक तरह की प्रॉपर्टी अगर आप मल्टीपल एलिमेंट्स को देना चाहते हैं तो आप उसको मल्टीपल क्लास दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल रेड नाम की क्लास आप एक डिव को भी दे सकते हैं और एक फॉर्म को भी दे सकते हैं। उसी प्रकार से आप लोग बीजी रेड नाम की क्लास एक आर्टिकल टैग को भी दे सकते हैं और एक हेडर टैग को भी दे सकते हैं। इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना क्योंकि हम चलेंगे अब कंप्यूटर स्क्रीन में और इन चीजों को बहुत ही क्लोजली देखने वाले हैं। Let's roll the intro. Alright guys, तो मैं आ गया हूँ वापस। और अगर आप लोगों ने Sigma Web Development Course को एक्सेस नहीं किया तो भाई playlist को एक्सेस करो, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव करो, और Source Code भी गिटहब पर अपलोड हो रहा है लगातार। अब मैं यहाँ पर आऊँगा जल्दी से फोल्डर में और वीडियो नंबर 9 का एक जल्दी से फोल्डर बना लूँगा। तो मैं यहाँ पर वीडियो 9 का फोल्डर बना लेता हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा वीडियो 9 और वीडियो 9 का फोल्डर बनाने के बाद मैं शिफ्ट राइट क्लिक करके ओपन विद कोड करूंगा और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये वी एस कोड में खुल गया। अभी यहाँ पर index dot H T M L लिखूंगा, एक्सक्लेमेशन मार्क लगाकर एंटर मारूंगा और उसी के साथ साथ अब आप लोगों को मैं बताऊंगा कि आईडी एंड Classes क्या होती हैं। आप लोगों के पास आधार कार्ड होगा, है कि नहीं है? नहीं है तो आपके पास कोई ना कोई आईडी तो होगी। अब कमेंट में ये मत लिखना कि नहीं है मेरे पास आईडी। जब भी आप किसी जगह पर जाते हो तो आपको आईडी दिखानी पड़ती है in some of the cases अपनी आइडेंटिटी को प्रूव करने के लिए कि यार मैं ये हूँ। अब आप लोगों ने आईडी और Classes के बारे में अगर HTML में समझना है तो आईडी तो वही है जो कि आपकी पहचान है, ठीक है। क्या है वो? आपकी पहचान है। तो यहाँ पर एक कहानी को सुनो, ठीक है। ये है जॉन, ठीक है, और ये है हैरी, ठीक है। ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, बस ये अपना लंच जो है वो शेयर नहीं करते हैं और बाकी ये दोस्त हैं बहुत अच्छे, ठीक है। खाने के मामले में एक तो ये नहीं है और ये बाकी सब मामलों में दोस्त हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो जॉन है और हैरी है, इन दोनों के पास अपने अपने आधार कार्ड की आईडी है। तो ये है मेरा आधार नंबर और जॉन का आधार नंबर कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है। तो ये रहा जॉन का आधार नंबर और ये है मेरा आधार नंबर, ठीक है। हम दोनों का आधार नंबर कभी भी सेम नहीं हो सकता। या फिर अगर मान लो कि हमारी दोस्त बनती है, मान लो मेरी दोस्त बनती है तान्या और जॉन की दोस्त बनती है मान लो श्रुति, ठीक है, तो इनके आधार नंबर भी अलग-अलग होंगे, ठीक है। ये हो गया और ये हो गया तान्या का आधार नंबर, ठीक है, ये तान्या का आधार नंबर हो गया। अब ये आधार नंबर ना हर इंसान के अलग-अलग होंगे। तो जॉन और हैरी दोस्त थे, जॉन की एक दोस्त बनी श्रुति, ये उसका आधार नंबर, तान्या का ये, इन चारों में से कोई भी नंबर सेम नहीं है। ये चारों आधार नंबर, अगर मैंने इनमें से कोई भी एक आधार नंबर आपको बताया, मैंने कहा 35 34 5, आप समझ जाओगे हैरी की बात हो रही है। और अगर मैंने कह दिया 54 56 56 7, समझ में आ जाएगा कि श्रुति की बात हो रही है।
और अगर मैंने कह दिया चौंतीस छप्पन पिचासी अड़सठ तिरसठ, तो आप समझ जाओगे तान्या की बात हो रही है। तो यूनिकली आइडेंटिफाई करता है ये आधार नंबर तान्या को, हैरी को, श्रुति को और जॉन को। तो ये क्या है? ये है इनका आधार नंबर, यानी कि ये है इनकी आईडी। ये आधार नंबर अब किसी और को नहीं मिलेगा, ठीक है। उसी के साथ साथ मान लो जॉन और हैरी ने बचपन अपना साथ में बिताया है, चड्डी बड़ी हैं दोनों और एक ही क्लास में ये पढ़ते थे और उस क्लास का नाम था क्लास टेंथ, ठीक है। मान लो टेंथ क्लास में है दोनों, ठीक है, मान लो यार, मानने में क्या जाता है। और श्रुति मान लो है क्लास नाइन्थ में और तान्या भी क्लास नाइन्थ में है, ठीक है। तो दोनों क्लास नाइन्थ में है, ठीक है, तान्या भी क्लास नाइन्थ में है और श्रुति भी क्लास नाइन्थ में है। तो श्रुति की क्लास क्या है? नाइन्थ है। तान्या की क्लास भी नाइन हो सकती है भाई, एक क्लास में अकेले थोड़ी ना पड़ेगी श्रुति कोई, या फिर कोई हैरी अकेले थोड़ी ना पड़ेगा टेंथ क्लास में भाई, और बच्चे भी होते हैं क्लास में। तो क्लास का मतलब ये हुआ कि एक क्लास में हैरी और जॉन है, तो क्लास क्या एक इंसान की मल्टीपल हो सकती है? एक इंसान की तो मल्टीपल हो सकती है क्लास। जैसे कि मान लो हैरी क्लास टेंथ में है और ये एक ट्यूशन में जाता है जहाँ पर ये क्लास टेन ए में है, मान लो उस ट्यूशन में भी क्लासेस होती हैं, तो एक से ज़्यादा क्लास हो सकती है। एक तो क्लास टेंथ है इसकी और एक क्लास टेन ए है, और उसी के साथ साथ मान लो हैरी रेड कलर की टी शर्ट पहनता है तो इसकी क्लास रेड भी है, ठीक है। तो क्लास का मतलब पढ़ने वाली क्लास नहीं हो रहा है, क्लास का मतलब कि इसको इस क्लास में क्लासीफाई कर दिया गया है, ऐसा समझ लो। अब आ जाओ यहाँ पे, ये जॉन हैरी श्रुति को छोड़ो अभी, ठीक है, इसको डिलीट कर दूँ ना, हाँ जूम आउट करके डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है अभी यहाँ पर। अब आ जाओ index dot H T M में और समझो इस बात को। मान लो मैंने यहाँ पर एक डिव बनाया, ठीक है, और मैंने इसका क्लास दे दिया रेड, ठीक है, और मैंने एक स्पैन बनाया और इसको भी मैंने क्लास दे दिया रेड, ठीक है। जो मैंने क्लासेस दिए हैं वो मैं अलग-अलग एलिमेंट्स को दे सकता हूँ या सेम क्लास, हाँ दे सकता हूँ। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ आईडी डालना किसी भी एक एलिमेंट में, मान लो मैंने आईडी डाल दी इसकी फर्स्ट डिव, कुछ भी डाल सकता हूँ आईडी में, तो ये आईडी अब मैं किसी और एलिमेंट को नहीं दे सकता क्योंकि ये इसका आधार कार्ड है इस वाले एलिमेंट का। अगर वो दूसरा डिव भी हुआ ना तब भी नहीं डाल सकता, तब भी मुझे आईडी कुछ और डालनी पड़ेगी, ठीक है। सेकेंड डिव डाल दी मैंने आईडी, ठीक है, और यहाँ पर मैं सेकेंड लिखता हूँ और यहाँ पर मैं फर्स्ट लिख दूंगा, ठीक है। तो ये आईडी और क्लासेस का कॉन्सेप्ट है ना, मैं पर्सनली बता दूँ मुझे बहुत लेट समझ में आया था जब मैं वेब डेवलपमेंट सीख रहा था अपने अर्ली डेज में। मुझे किसी ने ये बात बताई नहीं कि भाई आईडी जो है वो यूनिकली आइडेंटिफाई करती है एक एलिमेंट को, और जो क्लास होती है वो एक एलिमेंट में मल्टीपल क्लासेस भी लगा सकते हैं और एक ही क्लास को मल्टीपल एलिमेंट में भी लगा सकते हैं, समझ रहे हो। जैसे कि इसको मैंने अगर रेड क्लास दी, मैं इसको बीजी येलो क्लास भी दे सकता हूँ, ठीक है, बीजी येलो एक क्लास ही दे सकता हूँ। और क्लास अगर हम किसी एलिमेंट को मल्टीपल देते हैं तो हम स्पेस लगा कर देते हैं। जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ कि इस एलिमेंट में मल्टीपल क्लासेस डाली जाएं तो मैं क्या करूँगा, एक तो मैं यहाँ पर रेड लिख दूंगा, फिर स्पेस लगा के बीजी येलो लिख दूंगा। तो इस तरह से मैं मल्टीपल क्लासेस दे सकता हूँ सेम एलिमेंट को। क्या मैं सेम एलिमेंट को मल्टीपल आईडी दे सकता हूँ? क्या किसी के दो आधार कार्ड सुने हैं कभी आपने? भाई कोई बनवा ले इधर उधर से, मुझे नहीं पता भाई, लेकिन नहीं होते हैं आईडी, ठीक है, नहीं होते हैं आधार कार्ड। आधार नंबर एक इंसान का एक होता है और आधार नंबर अलग-अलग इंसान के सेम नहीं हो सकते, ठीक है। एक इंसान के पास मल्टीपल नहीं हो सकते, अलग-अलग इंसान के पास सेम नहीं हो सकते। लेकिन जो क्लास है, यानी कि अगर मैं कहूँ कि आप टी शर्ट कौन से कलर की पहनते हो, या फिर आप रेड कलर की टी शर्ट पांच लोग पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई, मिल जाएंगे आप सड़क पे चले जाओगे तो। और आप लोगों को लेट अस से आम पसंद करने वाले या केला पसंद करने वाले या फिर अंगूर पसंद करने वाले मल्टीपल लोग मिल जाएंगे, तो वो मान लो बनाना क्लास में, या फिर वो है ग्रेप्स क्लास में, ठीक है, मैंगो क्लास में। तो एक क्लास में क्लासीफाई हम कर सकते हैं और एक ही क्लास को हम अलग-अलग एलिमेंट्स को दे सकते हैं। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी CSS लिखूंगा और ये मत कहना कि भाई CSS पढ़ा रहे नहीं हो, लिख रहे हो। अभी CSS में मैं क्या लिख रहा हूँ ये आप लोग मतलब बिल्कुल ऐसा समझ लो मैं कुछ एलियन लैंग्वेज लिख रहा हूँ, ठीक है, स्टाइल डॉट CSS के अंदर। लेकिन मैं एक पॉइंट मेक करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर अभी इसका जो प्रीव्यू है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है, फर्स्ट और सेकंड। मैं आपको बस एक चीज़ दिखाऊंगा। मैं एक तो क्लास है वो CSS में कैसे टारगेट करते हैं, डॉट लगा के करते हैं। डॉट रेड मतलब रेड क्लास, और हैश फर्स्ट डिव मतलब हैश मतलब आईडी होता है, डॉट मतलब क्लास होता है, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि जो फर्स्ट डिव है उसका बैकग्राउंड कलर कर दो रेड, ठीक है, तो फर्स्ट डिव का बैकग्राउंड कलर रेड करने से इसका बैकग्राउंड कलर रेड हो जाएगा, ठीक है। ये सेलेक्टर होते हैं CSS में। और अभी मैं आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं करना चाहता और मैं इस तरह से कमेंट कर सकता हूँ CSS में, ठीक है। लेकिन ये सब चीज़ें आगे पढ़ेंगे हम लोग। अब डॉट रेड करके मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिख दूंगा बैकग्राउंड कलर रेड, और उसी के साथ साथ डॉट बी जी एल ओ में मैं क्या करूँगा, डॉट बी जी एल ओ जो होगा मेरा, डॉट ज़रूर लगाना है मुझे, डॉट मतलब क्लास, इसका मतलब क्लास बी जी एल ओ, और मैं बैकग्राउंड कलर को येलो कर दूंगा, सॉरी इसको मैं कलर रेड करूंगा, बैकग्राउंड कलर रेड नहीं करूंगा। डॉट रेड मतलब कलर इसका रेड हो जाए, तो देखो इसका कलर रेड हो गया और बैकग्राउंड कलर येलो हो गया। तो इस तरह से आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो I D and classes को CSS के अंदर। I hope कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब एक चीज़ यहाँ पर नोट करने वाली बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि जो I D and classes होती हैं वो एट्रीब्यूट्स ही होती हैं एलिमेंट का। ये I D attribute है और ये क्लास एट्रीब्यूट है। तो अगर मैं कहूँ I D classes क्या होती हैं, एलिमेंट्स होते हैं क्या? नहीं, एलिमेंट्स के एट्रीब्यूट्स होते हैं। अब I D का एक और प्रयोग होता है, मैं आपको बताता हूँ I D का एक और प्रयोग क्या होता है। मैं आप लोग को अगर विकीपीडिया पर लेकर जाऊँ और मैं लिखूँ कोडिंग, तो विकीपीडिया का ये पेज आ गया। मैं मान लो कुछ और पेज पे जाता हूँ, किसी बड़े पेज पे, तो आप देखो कि विकीपीडिया पे जब आप किसी भी पेज पे जाते हो ना, तो आप क्या कर सकते हो कि उस पर्टिकुलर प्लेस का लिंक ले सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होता है ये। मैं किसी और पेज पे जाता हूँ, मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पर मैं इंस्पेक्ट करूँगा, इसकी आईडी देख लूँगा क्या इसकी आईडी है ये, ठीक है। तो इसकी आईडी मैं कॉपी करूँगा, ठीक है। और मैं अगर यहाँ पर डाल दूँ हैशटैग और ये आईडी, अब मैं एंटर मारूंगा तो ये सीधे मुझे यहाँ पर लेकर आएगा I C D A eight में। तो आप देखो अगर मैं इसको इनकॉग्निटो में भी डालूँ ना, तो ये मुझे स्क्रॉल करके उस पर्टिकुलर आईडी को दिखा देगा। आप देखो इसने स्क्रॉल करके instead of showing me this, इसने मुझे स्क्रॉल करके दिखाया, क्योंकि ये मुझे इस आईडी तक लेकर आना चाहता है। तो लिंकिंग में भी काम करती है दोस्तों आईडी, ठीक है, ये भी याद रखना। ये बहुत कम लोग आपको बताएंगे कि भाई लिंक्स भी जनरेट कर सकते हैं। आप किसी भी लिंक के आगे हैशटैग करके आईडी लिख दोगे अगर, तो वो लिंक जब खोलोगे तो आपको वही आईडी फोकस करके देगा, जैसे कि इस केस में दे रहा है मुझे।
आप देख सकते हो कि मैं जैसे ही एंटर मार रहा हूँ तो शायद मैंने आईडी गलत कर दी यहाँ पर, but you got the point यार, you got the point. ठीक है, ट्वेंटी नाइन डॉट ट्वेंटी नाइन और मैं इसको एंटर मारूंगा तो आप देखो ये मैं नीचे आ गया हूँ। मैं इनकॉग्निटो टैब खोलूँ या इसको रीलोड करूँ अगर, तो आप देखो मैं नीचे आ गया। अगर मैं इसको ऊपर स्क्रॉल भी कर दूँ ना और इसके बाद मैं नई टैब खोलूँ और इसको ऐसे करूँ तो ये देखो मुझे स्क्रॉल करके उसी पेज पर लेकर आ रहा है जिस पेज पर ये वाली आईडी है। तो आई होप कि आप लोग को आईडी और Classes समझ में आ गए होंगे इस वीडियो के माध्यम से। आईडी मतलब जैसे आधार कार्ड होता है, क्लास का मतलब कि एक इंसान की प्रॉपर्टी, जैसे उसे रेड पसंद है या फिर वो कौन सी क्लास में है। एक एलिमेंट को मल्टीपल Classes दी जा सकती हैं। एक एलिमेंट रेड कलर का भी हो सकता है, उसका बैकग्राउंड येलो हो सकता है, और दूसरा एलिमेंट भी उसका कलर रेड और बैकग्राउंड येलो हो सकता है। तो रेड क्लास भी मल्टीपल एलिमेंट्स में लगाई जा सकती है। रेड क्लास को आप चाहो तो सिर्फ एक एलिमेंट पे लगा लो और एक एलिमेंट में आप रेड क्लास भी लगा सकते हो, बीजी येलो क्लास भी लगा सकते हो। तो आई होप कि आप लोग समझ गए यार। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। यार मैं कैप्शंस पढ़ रहा था और मुझे हंसी आ गई यार कैप्शंस पढ़ के। तो मैंने इसमें बोला था गांव की ज़मीन मेरे नाम करे, और यार इस चीज़ को सुन के मैं पाँच दस बार हंसा बहुत तेज तेज। मैंने बोला था एक्सेस करें name your village land in my name. <laughs> So इसी बात पे playlist को एक्सेस करना, गिटहब को भी एक्सेस करना, वीडियो को लाइक ज़रूर बरकरार रखना, कमेंट सेक्शन में हैशटैग Sigma बैच ओपी लिख देना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.